परम पूज्य प्रातः स्मरणीय वंदनीय स्वामी जी, परम पूज्य साहेब दादा और वैदिक सनातन परंपरा के मूल्यों और आदर्शों पर चलते हुए अपने जीवन को यह लौकिक और पारलौकिक आनंद के लिए और कल्याण के लिए प्रयत्नशील आप सभी पूज्य भाई बहन, पूज्य साहेब दादा के विषय में पूज्य स्वामी जी ने अभी जो बताया आपने सुना, कुछ जो पुराने भाई बहन हैं उनके विषय में हमने थोड़ी सी कभी चर्चा की है। मेरे मन में कुछ भाव हैं, क्योंकि हमारे लिए सीखने के लिए बहुत सारे अवसर हो सकते हैं, बहुत सारी चीजें हम पढ़ सकते हैं, पर कुछ जीवन भी ऐसे होते हैं जहां से हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। जैसे श्रद्धेय पूज्य स्वामी जी का जीवन ही आप सबके लिए शास्त्र है। पुरुषार्थ की बात हो, आध्यात्मिकता की बात हो, कर्मठता की बात हो, कर्म की बात हो, चाहे हमारी शास्त्र मर्यादाओं की बात हो, तो वो बहुत सारी किताबों में जो पढ़ने के बाद में जो मिलता है, कभी-कभी एक ही रूप में देखने को मिल जाता है। ऐसे पूज्य स्वामी जी और आप सब संकल्प के साथ उनके उस बताए हुए पथ पर आगे बढ़ने के लिए संकल्पित होकर के आपने अपने जीवन को अर्पण कर दिया। इससे बड़ी और कोई बात हो नहीं सकती, क्योंकि जीवन का जो मोह है और आग्रह होता है ना, वो बहुत खतरनाक होता है। जो मरणासन्न होता है वह भी एक पल जीने की इच्छा रखता है। चींटी भी होती है तो वो कष्ट की चाहना नहीं करती है, पर जब हम समर्पित होते हैं तो न तो जीने मरने की चाह की बात होती है, न तो सुख दुख के लिए प्रयास की बात होती है, वहां तो सिर्फ समर्पण की बात होती है। तो ये बहुत बड़ी बात है। और इतना विशाल दुनिया, संसार, सब कुछ भौतिकता में कुछ भले ही ना मिले, पर भौतिकता का मोह बहुत खतरनाक होता है। लोग बिना पाए भी पाने की चाहत में सारी जिंदगी काट देते हैं। यहाँ तो जो कुछ प्राप्त है उसको भी छोड़ करके आपने एक बड़ा संकल्प लिया है, तो ये एक बहुत, ये दैवीय कृपा है, प्रभु की कृपा है, आपके पूर्वजनों के पुण्य का प्रताप है। जन्म जन्मांतरों में आपने तप साधना की, तब जाकर के यह स्थिति की प्राप्ति आपको हुई है। ये कभी भी विस्मृत मत होने देना। पूज्य साहब दादा के विषय में वही मैं कह रहा था, प्रभु भाई बैठे हैं, मुझे याद है, मुझे शायद याद है प्रभु भाई ने ही कहा था मुझे, दिलीप भाई सॉरी, एक प्रभु भाई और थे ना, वो प्रभु भाई जो हाँ, थोड़ा मस्ती में रहते हैं थोड़े, तो तगड़े से हैं, तो दिलीप भाई करने प्रभु भाई मुझे याद आ रहे हैं कि बोले हम योगी जी महाराज जी के पास गए और पूज्य साहब दादा थे, बाकी हम लोग भी थे। बोले तो उन्होंने कहा, बोले जाओ साधु बन जाओ। तो हमने भी सोचा हम साधु बन जाते हैं। सुनने की बात है इसलिए मैं सुना रहा हूँ क्योंकि आपको शायद कुछ काम आएगी बात। बोले हमने कहा कि ठीक है हम बन जाते हैं। हम बन गए, बन गए तो हमको पता नहीं साधु बन के क्या करना है। तो हम जब वहाँ पर हमने शुरू किया तो हमको बड़ी बड़ी भट्टियाँ, बोले वो चोचे वो तो दे दी फूकनी जो है बड़ी बड़ी, बोले फूंक मारो, गम बनाने की फैक्ट्री लगाई। पहले शुरू में फैक्ट्री नहीं थी, पतीले में पका पका के जैसे हमने च्यवनप्राश पकाया, तो इन्होंने तो वो गोंद बनाने की फैक्ट्री, और पढ़े लिखे उस समय के पढ़े लिखे लोग, साहेब जी भी पीजी की पीएचडी हैं उस जमाने के, इंजीनियर हैं, बाकी सब हाँ हाँ उस जमाने के सब पढ़े लिखों का ये कितना आठ भाई थे शायद शुरू में, तो आठ भाई थे ये, मित्र मित्र मंडली थे, तो ये चक्र में आठ है, तो इसीलिए तो हाँ सब साहेब दादा के दोस्त थे। और साहेब दादा पहले भी दोस्तों के अनुगामी, मतलब इनके अनुगामी थे सारे, जैसे ये कहते थे मानते थे, पर ये पहुंचे, ये भी बहुत बड़ी बात है। दोस्ती भी ऐसी भी निभाई जाती है, ये भी एक उदाहरण है कि उसके बाद में ये गए तो उन्होंने कहा चलो तुम सब साधु बन जाओ। तो उनमें से शायद उनके बाद की बात थी जो अपने प्रभु भाई जो थे आठ में थे ना, एक सेकंड आठ के बाद थे। तो बोला हम गए, हमको कहा, क्योंकि उनकी बात मुझे बहुत एक याद आती है, मैं कभी भूलता नहीं, इसलिए उनको याद कर रहा हूँ अभी। तो उन्होंने कहा कि हमें कहा कि तुम जो है ये गोंद गम बनाओ। बोले हम पढ़े लिखे, वो भी शायद एमएससी है, हाँ एमएससी केमिस्ट्री या कुछ थे। तो बोले हम पढ़े लिखे, हमको कहा कि हम तो उसमें लकड़ी डालते रहते और गोंद बनाते, बड़े पतीले में घुमाते घुमाते।
हम सोचे कि साधु बने तो हमको तो ये करना इसके लिए साधु बने, हम सोच रहे थे, तब जवानी की बात है। बोले एक हमारे से पढ़ने में बहुत कमजोर सा था, तो पढ़ने में भी कमजोर था, पर वो जो है वो आया हमारे पास तो साइकिल भी नहीं, वो स्कूटर में अपनी बीवी को लेकर के आया, पीछे बैठा करके। बोला लेकर के आया, आकर के कहता है, बोला हमको देख के कहता है, बोला साधु इसलिए बना था, हमको भी लगा साधु न बनते तो देखो बीबी को लेके ऐसा स्कूटर में घूमते। तो वो कहानी वो सुना करके बहुत हंसते, तो बोले हमने वहां से शुरू किया। तो ये एक उदाहरण इस रूप में है कि भौतिकता की जो यात्रा होती है ना, चाहे वो स्कूटर में सवार हो, तो एक मेरे को एक बहन हमारे पास, क्योंकि दिन भर मैं एडमिनिस्ट्रेशन में लगा रहता हूँ, कनखल से एक आती थी, बोला वैसे तो साधु बनना भी अच्छा है आचार्य जी, पर मैं सोचती हूँ कि मेरे को ना गृहस्थ बनना चाहिए। मैंने कहा क्यों सोचती है? बोला मुझे एक दृश्य ना बहुत अच्छा लगता है, बोले आगे पति बैठा हो, इस मोटर, इस, वो मोटरसाइकिल चला रहा हो और पीछे हाथ डाल करके बैठने से ऐसा लगता है उसको फुद्दू बना रहे हैं। तो इस चक्कर में जो है वो शादी, हालांकि वो ऑफिसर थी, पी-, पीसीएस अधिकारी थी यहाँ उत्तराखंड में। मैंने बाद में पूछा, मैंने कहा फुद्दू बन गई कि बना लिया? तो जो चीजें हैं ना, लोग छोटे-छोटे भावों में, छोटी-छोटी चीजों में संसारिकता को, जैसे पूज्य स्वामी जी ने कल कहा, बोले मुझे पता तो है साधुता क्या है, धर्म क्या है, बोले वेद क्या है, सब कुछ पता, बोले हम पर बोले पालन नहीं करना चाहते। तो उनका तो देखो बस भगवान तो सबका मालिक ही है, उनका भी मालिक भगवान है, पर प्रभु की कृपा उन पर कभी कभी होएगी तो बुद्धि आएगी। तो छोटी छोटी लालसाएं बहुत सारे आते हैं लोग यहाँ तो ठीक है, पूज्य स्वामी जी ने ये परंपराएं बना रखी हैं, ठीक है, आपके आभूषण मोटे मोटी रुद्राक्ष की माला लगा दिया, और लगाने का मन करे तो कोई बिना टिका के, कोई त्रिपुंड वाले, कोई गोल वाले, कोई लंबे वाले, अपने आभूषण इतना ही है। मैं देखता हूँ छोटे छोटे साधु बने हैं, उनके कपड़े देखो, उनके गहने देखो, उनके और कुछ नहीं तो पता नहीं श्रृंगार देखो। तो यह, यह एक, उम, साधुता की उदात्त परंपरा यहाँ पर जो वास्तव में ऋषियों की परंपरा है, वैदिक परंपरा है, उसको अक्षुण्ण बना करके आगे बढ़ाने का ये प्रयास है। और आप लोग सौभाग्यशाली इस रूप में हो कि आप लोगों को उसके लिए भगवान ने चुना है। आपका चयन न तो स्वामी जी ने भी नहीं किया है, न तो आपने भी नहीं किया है। जिस दिन ये मानोगे कि परमात्मा ने हमारा चयन किया है, हमें वर्ण किया है, बाकी तो निमित्त हैं, कभी भी आप जीवन में भटक नहीं सकते।
मुझे आज एक बात और याद आती है, हमारे साथ हमारे आचार्य कर्मवीर जी पहले रहते थे, तो जब जब हम ठीक हमने संकल्प लिया कि हमें ब्रह्मचर्य के उसके हिसाब से जीवन में आगे बढ़ना है, तब मैं 21-22 साल का था जब हमें मिले, लगभग वो 40 साल के हो चुके थे। तो मेरे को आज भी याद है, जब तू 40 साल पूरा कर जाएगा ना जब पता चलेगा बच्चे, ऐसे करते थे कभी कभी मजाक में। तो मुझे वो बात कभी भूली नहीं। जब मैं 40 का पूरा हो गया तो सबसे पहले फोन करके कहा, मैंने कहा बाबा जी 40 पार कर लिया हमने भी। तो इसीलिए क्योंकि ये जो चीजें हैं ना, कभी जब आप यह सोचने लगते हो कि यह जो यात्रा है, जिस यात्रा पर चले हैं ना, ये जन्म जन्मांतरों की यात्रा है, जन्म जन्मांतर के लिए, तब फिर वो आदमी अधीर और उद्विग्न नहीं होता है। क्षणिक क्षणिक जो चीजें हैं उन क्षणिकताओं में वह विचलित नहीं होता है, वह दृढ़ रहता है। पर जो क्षणिक आवेग हैं, उद्वेग हैं, आकर्षण हैं, श्रृंगार हैं, चाहत है, इच्छाएं हैं, न जाने क्या क्या हैं, तो उनमें जो लुढ़कता पुड़कता रहता है, कभी इधर कभी उधर, तो वो जो चीजें हैं ना, वो व्यक्ति फिर वो दीर्घकालिक योजनाओं के तहत नहीं चल सकता है। तो साधु और साधना, जैसे पूज्य साहेब जी ने कहा कि गुणातीत सभी साधु उस लेवल के नहीं हो सकते, चलो वो होने में एक स्थिति आ सकती है, परंतु प्रारंभ तो कहीं से करना होगा ना। कि आप सोचोगे कि मैं गुणातीत हो जाऊंगा तभी मैं संन्यास लूंगा, तो गुणातीत कभी होना नहीं, और गुणातीत कोई होगा तो साधु ही हो सकता है, ये बात भी सही है। इसीलिए कई लोग कहते हैं सन्यासी बनने के लिए तो जो है बड़े प्रकांड विद्वान हो, ऐसा हो, ये हो, वो हो, सही बात है, परंतु सन्यासी जिस दिन सन्यास मार्ग का वो उस ओर चलता है, क्योंकि योग, योगी कौन है? योगी वह भी योगी है जो योग में पारंगत है, वह भी योगी है जिसने योग मार्ग पर चलने का संकल्प ले लिया है। हाँ, तद्धित तद्वेदः। तो इसी तरह से योगेन योग संपद्यते, योग से योग सिद्ध होता है। यानी योग में चलना शुरू करोगे तो योग सिद्ध हो जाएगा, तो संन्यास में चलना सिद्ध शुरू करोगे तो संन्यास सिद्ध हो जाएगा। क्योंकि संन्यास में रहते रहते भी संन्यास को सिद्ध करने के साधन को जीवन में सततः प्रयास और उसका अनुकरण करने से, अनुसरण करने से, आचरण करने से जहां जो लक्ष्य है उसकी प्राप्ति अवश्यमेव आप कर सकते हैं। इसमें ये कोई बड़ी बात नहीं है। तो कोई कहे कि तुम सन्यासी हो, तुम इतने क्षमताओं से योग्य हो, तो आपको यही कहना है कि क्षमताएं और योग्यताएं तो हम प्राप्त करेंगे, पर जिन मर्यादाओं का हम पालन करते हैं वो सन्यास के अनुकूल है, इसलिए आप सन्यासी हैं।
तो इस संकल्प के साथ में, इस भाव के साथ में, और देखो ये जो दुनिया और संसार है ना, यहाँ पग पग पर आपको, अ, विचलित करने वाले नहीं, कई लोग कहते हैं विचलित करने वाले मिलते हैं, मैं कहता हूं आपकी परीक्षा लेने वाले मिलते हैं। तो बाकी जब हम दूसरी दुनिया में होते हैं या स्कूल में होते हैं, कॉलेज में होते हैं, यूनिवर्सिटी में होते हैं, या किसी कार्य में भी, नौकरी में भी होते हैं, तो रिपोर्ट जो है ना कर्मचारी का वर्ष में एक बार रिपोर्ट बनता है, पर सन्यासी का रिपोर्ट दिन में नहीं, हर पल तैयार होता है, ये ध्यान रखना। तो आपको इसीलिए साधु सावधान, सजगता, सावधानी वो बहुत बड़ी बात होती है। तो मैं इस रूप में भी, जैसे मैंने कहा कि साहब जी को मैं इसलिए भी याद करता हूं, देखो कि आप भगवे वस्त्र में हैं, श्वेत वस्त्र में हैं, हम श्वेत वस्त्रों में हैं, तो भी आपको कोई बाई फेस नहीं जानता हो या आपको कोई आपके गुणों से, आपकी सामर्थ्य से नहीं पहचानता हो, फिर भी एक साधु होने के नाते लोगों का सर झुक जाता है, क्योंकि भगवे की और साधुता की वस्त्रों के यहाँ हमारे यहाँ एक सम्मान का भाव है। और वस्त्र अपने आप को कई बार हमारी रक्षा भी करते हैं, क्योंकि जैसे साहब जी हैं जिनको नहीं पता हो कि ये सन्यासी हैं, ये फिल्म देखने चले जाएं, या आजकल जैसे क-, अ, साहब जी नहीं करते हैं, पर मैं कह रहा हूं कि कुछ भी जैसे दुनिया का गोलगप्पे खा ले खड़े होकर के रोड पर, आप नहीं खा सकते हैं, क्यों? अरे ये सन्यासी बोले खड़े खड़े गोलगप्पे खा रहा बाजार में, और भले ये ब्रह्मचारी बोले ऐसा कर रहे हैं, तो वहां पर तो वस्त्र भी आपकी मर्यादा की रक्षा करने में सहयोगी हैं, परंतु यहां तो वस्त्र की, वस्त्र की मर्यादा से वस्त्रों की मर्यादा को बनाने की बात है, ये बहुत फर्क है। तो मान लीजिए कि इनके यहाँ जो जितने भी भाई साधु बने, मैंने इसलिए उनकी बात करी प्रभु भाई की, कि वो आजीवन एक बार संकल्प ले लिया, गुरुजी ने कह दिया बस, कि जैसे ना करिष्य वचनम तब, पूज्य स्वामी जी बहुत बार कहते हैं, कहना बहुत इजी है, मानना बहुत कठिन है, ये ध्यान रख लेना, क्योंकि जो ये मन है ना, ये कभी भी कभी ना कभी तो ये कहता है कि तू तो बुद्धिमान है, बाकी जो है ना बेकार है। ये जो भाव है, जब स्वयं देखो, ये मैंने एक बात और भी कही हमेशा, गुरु तो शिष्य बनाता है, परंतु शिष्य जबरदस्ती गुरु बनने का प्रयास करता है तो पथ भ्रष्ट हो जाता है वो। तो हमको शिष्य बनने का प्रयास करना है। आप सब ये सोचो, गुरु बनने तो जिसने सोच लिया ना कि मेरे को बहुत बड़ा गुरुजी बनना है, बहुत बड़ा Patanjali है, पता नहीं क्या हो जाएगा। पूज्य श्रद्धेय स्वामी जी जो है बहुत आप लोगों के प्रति अनुराग रखते हैं, प्रेम रखते हैं, प्रीति रखते हैं, बहुत विश्वास करते हैं, और आप लोगों के लिए कभी-कभी हमको भी डांटते हैं, सब कुछ करते हैं। पर एक बात ध्यान रख लेना, पूज्य स्वामी जी धीरे से ऊपर से ऊंचा मचान में चढ़ जाओगे ना ज्यादा, उतार के नीचे भी धर देते हैं, ये भी मत भूलना।
तो इसीलिए अपने में रहो, क्योंकि अपनी पात्रता, अपनी योग्यता, अपनी क्षमता, अपनी मर्यादा फिर कहीं उतरने चढ़ने की बात नहीं है। जो दिखते हैं ना वो होने की बात है। बस इस मर्यादा में, इस भावों में ये बहुत सरल है। देखो आप लोग बड़े विद्वान हो, सब लोग हमसे तो सारे विद्वान हो, दर्शन शास्त्र, व्याकरण, उपनिषद, न जाने क्या क्या पढ़ डाले आप सबने। हमको तो ठीक है, जितना हमने गुरुकुल में पढ़ा उसके बाद में जो हमने पढ़ाई करी उस पर भी हमें गर्व है। हाँ, स्वाध्याय भी करी, पढ़ाई भी करी, जो भी करी, पर हमें गर्व है। मैं एक बात कहना चाहता हूं, सब कुछ पढ़ करके भी ना ये ध्यान रख लेना, जो व्यवहार है ना, व्यवहार में बहुत सावधान होना। व्यवहार पुस्तकों से नहीं पढ़ी जाती है। मैं एक उदाहरण अभी बता देता हूं, अभी की लगभग कुछ बच्चों को पता है, पूज्य स्वामी जी को पता है। एक बहुत बड़े विद्वान, बहुत बड़े विद्वान, अच्छे वो प्रोफेसर रिटायर्ड, वो आए संस्कृत के, आकर के तो पूज्य स्वामी जी ने ड्यूटी लगाई। हमारे अपने प्रमोद सावंत जी जो हैं गोवा के सीएम साहब आए थे, बोला आचार्य जी जरा रिसर्च सेंटर दिखा दो। मैं उनको लेकर के दिखाने के लिए घूम रहा हूँ, घूमता हुआ ऊपर मंजिल में पहुंच गया जहां वो सेवाएं दे रहे गए थे हमारे विद्वान जी। तो मेरे पास ऐसे आए, बुजुर्ग से हैं, थोड़े से झुकते हैं, तो जैसे मैं खड़ा था, मेरे पास साइड से आकर के ऐसे यूं झुक करके, आ, मतलब वो सीएम साहब खड़े थे, मैं इधर खड़ा था, यहाँ यूं यूं घुस करके आपका परिचय, यानी वो मुख्यमंत्री को जब वो इतने बड़े विद्वान है तो ठीक, मैं एक उदाहरण दे रहा हूं, यानी मैं खड़ा हूं, मैं लेकर के जिस व्यक्ति को चल रहा हूं तो वो व्यक्ति कोई तो होगा ना, चलो वो नहीं जानते हैं कोई बात नहीं, पर उसी के सामने उसी से पूछ रहे हैं कि आपका परिचय। वो बेचारे मुख्यमंत्री अब क्या कहें, वो थोड़ी सी वो बिल्कुल उन्होंने कल्पना ही नहीं करी थी कोई आकर के तेरे सामने ऐसे भी पूछेगा। मैंने मैंने तुरंत संभाल लिया। फिर ये संभालने वाले को कहते हैं प्रत्युत्पन्नमति। सुन लो, अब यही बात मैं आपसे पूछूं तो ऐसी स्थिति में आप खड़े होते तो क्या करते? चलो क्या करते हो तो आप सोचो। मैंने क्या किया मैं बता देता हूं, बिना क्षण गंवाए उसी क्षण मैंने कहा ये पुराने जमाने के बहुत बड़े विद्वान हैं, क्योंकि उनका अपमान भी नहीं कर सकता था, वो भी विद्वान है। मैं कहा पुराने जमाने के बहुत बड़े विद्वान हैं, ये न टीवी देखते हैं न अखबार पढ़ते हैं, इसलिए इनको दुनियादारी का कम पता है। तो उनका भी उनका भी बेचारे का रह गया और मुख्यमंत्री का भी समाधान हो गया। तो ये जो व्यवहारिक शिक्षा है आप लोगों को, क्योंकि जब कर्म योग में जाना है, कर्म क्षेत्र में जाना है, तो ये बहुत जरूरी है कि आप लोगों से मिल करके लोगों को सिर्फ आपके अधिकार की वजह से नहीं, आपके पद की वजह से नहीं, आपकी संस्था की वजह से नहीं, सिर्फ आपके व्यवहार की वजह से आपको लोग जानने लग जाएं, आपके व्यवहार की वजह से लोगों की प्रीति भावनाएं आपके साथ लगे।
तो ये ध्यान रखना। और इसके अतिरिक्त दूसरी बात, मैं क्योंकि मौका मिले ना मिले, अभी भी कार्यक्रम चलते रहते हैं तो ठीक है, पूज्य स्वामी जी ने कहा तो थोड़ी देर मैं बता देता हूँ, जब जब जो बातें याद आ जाए तो याद आई तो इसलिए बता रहा हूँ। दूसरा, लोक, जैसे मैंने कहा कि मर्यादाओं के साथ, व्यवहार के साथ में मर्यादा, लोक मर्यादा, हमें जितना जरूरी है रिश्तेदारी उतनी गांठनी है, चाहे वो कोई भी हो, दुनिया में कितना भी बड़ा हो, चाहे वो अधिकारी हो, कर्मचारी हो, और आपस में भी कि प्रीति रखिए। आप आपस में बड़े हैं, जैसे श्रद्धेय स्वामी जी ने लगाया तो आपके लिए वो बड़े भाई जैसा है, बड़ी दीदी जैसे हैं, गुरु जैसे हैं, छोटे हैं तो आपके अनुज जैसे हैं, बराबर वाले हो तो आप भाई जैसे हैं, मित्र जैसे हैं। तो उन व्यवहारों को रखिए। पर कई बार क्या होता है कि दो प्रिय, तीन अप्रिय, ये प्रिय और अप्रियता का, मेरा और पराया, जो अनुकूलता और प्रतिकूलता, इस भाव से भी मुक्त रहना है। किसी ने लिखा था, साधु ने बोला जी घर से अपने माँ बाप और भाई बहन छोड़ देते हैं, पर बोला जब साधु बन जाते हैं तो उन्होंने कहा था, वो जो स्वामी जी हुए थे ना रामसुखदास जी ने, बोले जब दुनिया में चले जाते हैं, साधु बन जाते हैं, बोले इतनी बड़ी दुनियादारी लेकर के घूमते हैं। तो प्रीति रखना है सबसे, पर उसमें से सेलेक्टिव नहीं होना है कि यही यही मेरे वाले हैं, ये थोड़ा सा पराये वाले हैं। तो ये मोह नहीं, आग्रह नहीं, दुराग्रह भी नहीं, मतलब राग भी नहीं, द्वेष भी नहीं, तो तटस्थ होकर के जो समत्तम योग उच्यते, पूज्य स्वामी जी याद कराते रहते हैं, भगवत गीता आप लोगों को लगभग सबको कंठस्थ है, तो उसको जीवन में उतारिए, क्योंकि व्यवहार सारी विद्याओं का अंत जो है ना, आगम काल, स्वाध्याय काल, प्रवचन काल, सारे काल खत्म हो जाते हैं तो व्यवहार काल शुरू होता है। तो यह विद्या का अंतिम, आ, सारी विद्याओं का अंतिम जो आ, स्थिति है, स्थान है, सार है, वह है आपका व्यवहार। उसको सीखो, उसको ध्यान रखो, हर एक छोटी सी छोटी चेष्टा में, क्रिया में, बहुत छोटी छोटी बातें। मेरे को याद है गुरुजी जब मैं बनारस में पढ़ता था, कहते थे बेटा आप यदि कहीं कमरे में जा रहे हो, कोई बैठा है, दरवाजा भी खोलो तो ऐसा खोलो कि दूसरे को जो है ना वो वहां बैठे हुए डिस्टर्ब ना हो, चलते समय कोई पानी पी रहे हो, पशु पक्षी भी हो, तो ऐसा मुझे लगता था कि इतनी छोटी छोटी बातों की इतना क्यों समझाते हैं मुझे, पर आज मैं देखता हूँ, अभी छोटी सी बात है, अब हमारा एक ब्रह्मचारी इधर से गया, टक्कर मारता हो सा गया, मैं एक उदाहरण दे रहा हूं कि आप जाते समय थोड़ा सा झुक करके जा सकते थे, थोड़ा सा पीछे से जाएं, कोई बैठा हुआ है तो ये सारी चीजें। बोलते समय जब कोई बैठा हुआ है आप धीरे से बोलें, आप लोग बैठे हुए हैं, बात हो रही, कोई आकर कानाफूसी शुरू कर देते हैं, मतलब ऐसी ऐसी चीजें भी। ये व्यवहारिकता के लिए हमको बहुत सावधान होने की आवश्यकता है। वो हमारा जो सिक्स सेंस है ना, वो चेतन रहना चाहिए हर जगह पर, हर कार्य के लिए। तो जितना चेतन हो जाएगा बाकी दिव्यताओं के साथ में। देखिए, एक तो होता है मूल दोष, जो जो बिल्कुल ही उन दोषों को तो कोई स्वीकार्यता है ही नहीं। जैसे पूज्य स्वामी जी ने मर्यादाएं बनाई हैं, जो सप्त मर्यादाएं कितनी, नौ, कितनी मर्यादाएं हो, नौ बन गई, पहले सप्त थी, अभी शायद बढ़ भी जाएंगी, कोई बात नहीं, जितने भी बनेंगे ना उनका तो पालन करो, वो तो मुख्य ही है। इसके अतिरिक्त तो व्यवहार में, व्यवहार जो है वह भी हमारी उनका मर्यादाओं का ही पार्ट के रूप में आप लोग अपनाइए। और हमें विश्वास है, मैं ये कह सकता हूं पूर्ण आप लोगों को, आप लोगों को आधार मान करके, आपको उदाहरण मान करके, आपको लक्ष्य मान करके मैं ये कह सकता हूं कि वैदिक युग, सनातन परंपराएं चाहे दुनिया में कहीं से लौटे न लौटे, जागृत हो या न हो, पर Patanjali से उस जागरण को विश्वव्यापी बनाने का अभियान श्रद्धेय स्वामी जी के नेतृत्व में शुरू हो चुका है। जैसे साहेब जी ने कहा कि नारायणी सेना यहाँ तैयार हो चुकी है, तो उस सेना में ये तय कर लेना कि जो आ, क्या बोलते हैं जनरल जो है वो जनरल तो होगा गुणातीत, मेजर जनरल होगा थोड़ा गुणातीत से थोड़ा नीचे होएगा, फिर उसके बाद आएगा मेजर जनरल के बाद फिर आता ब्रिगेडियर, ब्रिगेडियर थोड़ा सा नीचे वाला होगा। तो ऐसे ही कुछ सिपाही भी बनेंगे, कुछ जो है ना सिपाही में भी गद्दार होते हैं, वो इधर उधर हो जाएंगे। तो इसीलिए पर यह सेना जो है वह निष्ठावानों की है, श्रद्धावानों की है, समर्पण समर्पित लोगों की है। क्योंकि ये बड़ी बात होती है। देखो कि वो राजा जनक और एक विद्वान की कहानी सुनाते हैं कि बोले जनक से वो ब्रह्म शिक्षा दीक्षा लेने के लिए आए थे, वो झोपड़ी की कहानी सब अपने सुनी होगी कि वो महल जल गया जनक का, तो महात्मा दौड़ा दौड़ा गया, मेरी लंगोटी जल गई। तो महात्मा की अपनी लंगोटी की पड़ी है, महल जल गया, राजा को नहीं पड़ा था। तो हम अपने लंगोटी जल गई मेरे जो है ना उसके चक्कर में ना पड़ करके जब समर्पण समर्पण कर दिया है ना, तो ये समझ लो कि समर्पण इच्छा का ऐच्छिक नहीं होता है। कई बार हम कहते हम तो समर्पित हैं तो हमने जीवन दे दिया जी, सब कुछ दे दिया, दे तो दे दिया, पर वो ऐसा दे देते हैं कभी कभी। मैं उदाहरण दे दूं महाराज जी थोड़ा सा, नहीं दूं? हाँ, तो इतना है कि हमको ये ध्यान रखना है कि वहां पर कुछ बचा ना रहे। बचे हुए वाले कहानियां बहुत है, मेरे को मैं बाद में सुना दूंगा, तो अभी तो इतना ही समझ लो, तो इतना ही बहुत है। महाराज जी ने कहा अभी तो थोड़ी इंडाइजेशन हो जाएगा। हाँ, तो इतना ही है। तो ये ध्यान रखिए कि हमको इच्छा से नहीं और चयनित वस्तुओं का नहीं, सब कुछ इच्छा का भी समर्पण है यहाँ। तो उस पराकाष्ठा में आप लोग जीने का अभ्यासी बने करें। तो संन्यास का भी एक उदाहरण कि वर्तमान, क्योंकि वर्तमान का समय देखो, प्राचीन काल की बात अलग है, जब चारों ओर सात्विक वातावरण हुआ करता था, चारों तरफ गृहस्थ भी जबरदस्ती इसलिए बनाए जाते थे ऋषि महर्षियों के द्वारा पकड़ करके, क्योंकि आज्ञा देते थे कि तुम गृहस्थ बनो, तुम संतान उत्पत्ति करो, क्योंकि नहीं तो सारे साधु बन जाते। भाई आज जनसंख्या की इतनी ज्यादा है, दो चार जो है ना पिल्ले पैदा करने से कोई बहुत बड़ा तुम बहुत इतिहास रचोगे ऐसा तो कुछ है ही नहीं। तो इसीलिए जो है, हाँ, और क्या रामकृष्ण पैदा होंगे, तो अपने आप रामकृष्ण बनने का प्रयास करो, अपने आप उन मर्यादाओं में चलने का प्रयास करो, तो बाकी झीले नहीं। इसीलिए बात खत्म। ओम।
आचार्य जी व्यवहार की मर्यादा तो बहुत जानते, कभी-कभी वाणी में थोड़ा सा ठोक देते हैं। आचार्य जी ने जो बा-, जो बातें बताई, देखो व्यवहार की बात, व्यवहार जो है वो जीवन का सार है। वाणी और व्यवहार, इन दो से ही दुनिया, देखो दुनिया तो आपसे जो अभिव्यक्त होगा वो क्या होगा, या तो बोलेंगे आप या कुछ करेंगे। तो आपकी जो अभिव्यक्ति है, द एक्सप्रेशन ऑफ लाइफ, जीवन की अभिव्यक्ति का जो प्रथम उसका जो उत्पाद है वो तो वाणी और व्यवहार है। और श्रद्धेय आचार्य श्री ने कहा कि मैंने ये बात सैकड़ों बार कही है अलग-अलग प्रसंगों में कभी-कभी, कि हम अभी भी शिष्य बनने में ही लगे हुए हैं। गुरु तो जब आप बहुत समर्थ शिष्य बन जाओगे तब मैं बनूँगा। और तो लोग हमको योग गुरु कह देते, योग के गुरु हैं अभी। तो शिष्य कभी भी, गुरु कभी भी खुद नहीं बना जाता, और ये भाव भी नहीं आता। सब शिष्यत्व में ही जी रहे हैं सब, हम भी उसी में जी रहे हैं। जब 10-20 साल बाद आप अति समर्थ हो जाओगे उस दिन Swami Ramdev गुरु बन जाएगा। अभी तो ये परंपरा शुरू हुई है। हाँ, उसको आदर्श रूप में निर्वहन करना है, कोई चढ़ाने उतारने की बात है ही नहीं। देखो हम तो हमेशा सबको गौरव देते हैं, आचार्य जी कहते हैं उतार देते हैं, हम किसी को उतारते हैं नहीं। अब अपने आप उतर जाए तो क्या करें, फिर उसको कहते हैं भाई अब ठीक है, अब तेरी मर्जी भाई, हम तो तेरे को महान ही देखना चाहते हैं। फिर भी कोई कहे कि वो <laughs> चेतु हलवाई की तरह वो रामायण हो रही थी, को हनुमान जी का रोल दे दिया। <laughs> तो
हाँ, बड़ी हम प्रसन्नता हो रही कहानी। हाँ, हाँ साहब जी को जो है, हाँ तो पूज्य स्वामी जी जो बता रहे थे ना, वो कहानी मैंने कई बार आपको सुनवाई। देखो क्या होता है ना, स-, पूज्य स्वामी जी का कहना ये है कि जो सॉलिड सॉलिड है ना वही बसते हैं किसी भी क्षेत्र में, किसी भी जगह पर। तो ये सत्य है। तो हमको आ, वो नहीं होना, थोथा थोथा तो सब उड़ा देते हैं। किसान भी जब फसल काट कर ले आता है ना, जब वो सोचता है कि धान है, ये गेहूं है, फिर ला करके सबसे पहले फटका, वो क्या तो फटका देता है, वो छाछ में फटकाता है ना, तो सूप में जो है तो कौन कौन बच जाता है, सॉलिड है बच जाता है, फूस तो वो अपने उड़ा देता है। तो किसान ही उड़ाता है बेचारा, किसान ही संग्रह करता है, किसान ही खेती करता है, किसान ही फसल बोता है, किसान ही फसल काटता है, कितना परिश्रम करता है। पर उसने कभी आशा करी थी फसल क्यों बोता है किसान? इसलिए बोता है ना कि वहां पर वो अनाज पैदा करेगा। अनाज में भूसा होता है, पर भूसा फिर वह काम का नहीं होता है। तो हम सबको अनाज बनना है, बस इतनी सी बात है। ये तो कहानी हो गई। अब वो चेतु हलवाई, तो, तो चेतु हलवाई जो है वो रामलीला तो कईयों ने देखी होगी, पहले बहुत रामलीला हुआ करती थी, अभी भी होती हैं रामलीलाएं। तो मंचन का कार्य होता है तो पहले से क्या होता है, कई बार वो पात्र जो है लीला का, लीला का मन, लीला का मंचन चाहे वर्ष में एक बार होता हो, पर पात्र वो वर्षों वर्षों चले जाते हैं कि वो डायलॉग वगैरह वो आदत होती है रटने की, और फिर वो अच्छी तरह से ढूंढे भी जाते हैं। तो ढूंढने के बाद में आ, तो ढूंढ रखा था रामलीला का, काफी बढ़िया काम चल रहा था, जैसे संन्यास का भी बढ़िया काम चल रहा है। तो चलते चलते एक बेचारा जो है वो रावण हो गया बीमार। बीमार हो गया तो अब परेशानी, रामलीला को रोक भी नहीं सकते। आज मंचन का ये अगले दिन मंचन करके गया और दूसरे दिन के लिए वो कह दिया मैं नहीं आ सकता। सुबह सुबह जो रामलीला करने वाले थे उनको लगा कि अब ये रावण के बिना जो है रोल का मंचन कैसे होगा, नहीं तो लोग मारेंगे ना पत्थर। बोले अच्छा रामलीला करने के लिए आया था, बोला बिना रावण का आ गया। तो उन्होंने ढूंढ मचाई। ढूंढ मचाने के बाद एक हलवाई दिखाई दिया, वो गोट रहा था अपना हलवाई, बड़ा अच्छा पेट, बड़े मूछे, चौड़ी चौड़े मूठे और हट्टा कट्टा आदमी। तो उन्होंने कहा ये ठीक रहेगा। उसको बोला भाई आज रामलीला में तेरे को रोल अदा करना है। उन्होंने कहा क्या? बोला रावण बनना है। बोला जी मैं नहीं बन सकता, मैंने तो कभी किया नहीं। उसको समझाया, बहुत समझाया, भाई देखो बहुत साधारण है, सरल है, सुगम है, तो कोई कठिन नहीं है, समझ में आई? और दुनिया, दुनिया में जीना कठिन है, पर हम कहते हैं कि दुनिया, हम कहते हैं कि छोड़ना सरल है, पर फिर भी दुनिया कठिन होने पर भी दुनिया दुनिया की तरफ ही लगी रहती है। सन्यास सरल है, दुनिया कठिन है, पर सन्यासी नहीं बनते फिर भी दुनिया में गोते खाते हैं। क्यों महाराज, जैसे ही है ना, अब तो झिले। हाँ, तो अगला जो है देखो ये ऐसा, ये भी वाणी का सामर्थ्य है, मैं कभी बता दूंगा, मुझे पता चलता रहता महाराज श्री के कहाँ अभी किधर चल रहा है, इतना भी पता होना।
इतना जुड़ेगा।
ऐसे तो इनको पता चल गया, उसे गुरु जी की सेवा में सब हाजिर हैं। हाँ जी। तो उसमें क्या हुआ कि उसके बाद में वो उन, उसको तैयार कर दिया। बोले उस दिन का बोले बहुत छोटा सा रोल है, ज्यादा कुछ है नहीं, दो दो एक डायलॉग बोलना था।
दो तीन डायलॉग सुना
बोला क्या है कि बोला आज हनुमान जी ने गदा बज, बजाने हैं तेरे सर पर, तेरे को पहले ये दिखाना है, ऐंठ दिखानी है, बोलना मैं लंकाधिपति रावण हूं, ऐसा कर करके बोला, तन करके कहना, और दोबारा मारे तो और जोर से बोलना मैं लंकाधिपति रावण हूं, और बोले तीसरी बार मारे तो बोले तू पड़ जाना तू। तो बोले ठीक है इतना तो मैं कर लूंगा। तैयार कर लिया अपना रावण का पहना पहना करके अपना गेटअप जो है वो तैयार हो गया शाम को। तो हनुमान जी भी आए उसको, अच्छा उन्हें ये तो बता दिया था तेरे को क्या बोलना, पर ये नहीं दिखाया था ना कि हनुमान जी जब आएगा तो ऐसा उसको लगेगा कि असली हनुमान आ गया हो। तो वो अपना हनुमान जी अपने गदा लेकर के पहुंच गए मंच पर, जो है वो खड़ा। तो उसने जब और हनुमान जी ने जो आंखें दिखाई और गदा दिखाया सामने, तो एक बार तो जो है झिल गया उसको, मैं लंकाधिपति रावण हूं। सुन लो भाई झिलने की कहानी। जब दोबारा दिखाई जोर से, वो भूल गया, बोला मैं तो चेतु हलवाई हूं। <laughs> तो जो है कहीं पता चला तो दुनिया के थपेड़े ऐसे ही पड़ेंगे। तो थोड़ी सी झिल गई, पर दोबारा चेतु हलवाई मत बन जाना, ये बार बार पड़ेंगे। तो इसीलिए बस पक्के बनो और पक्के बन के जाओ। धन्यवाद।
ओम शांति शांति शांति।